पती पतनी में जगड़ा गलफ्रेंड बॉइफ्रेंड में जगड़ा दूर करने के लिए वशीकरण का टोटका करा जाए तो वो फिर से सही हो सकता है आज मैं आपको यही समझाऊंगा अपने चैनल जीएश टीवी के माद्यम से हर रोज आप हमारा वीडियो देखते हैं जो मैं इस उपाई को पुरा ध्यान से देखिये और सीखने के बाद में से इसे अपलाई कीजे आपका काम जडियों सरे लोगों के काम बनेंगा अगर आप इस उपाई को वैसा ही करेंगे जैसा हम बताएंगे तो ये उपाई कपड़ा बाल और नीबू से होगा इसमें बहुत जरूरी है इन चार चीज़ों से इस वशिकरण के टोटके को किया जाएगा और सामने वाला इंसान पूरी तरीके से अपना दिल दिमाग आपको दे बैठेगा यानि वो अगर आपको एग्णॉर कर रहा है तो वही आप से प्यार करने लगेगा सीधी भाशा में अगर आई ये समझाया जाए कि कोई हर वक्त आपसे गुस्से में रहता है वो आपको अच्छा नहीं लगता तो वही वैक्त जो गुस्से में रहता है वही हर वक्त आपसे प्यार से नर्मी से बात करेगा बड़े ही अच्छे धंग से बात करेगा आपसे तो अलग-अलग होते हैं किसी को पांच से दस मिनट में रिस्पांस दिखाई देता है तो किसी को चार से पांच दिन भी लग सकते हैं हर किसी के मामले अलग-अलग हो सकते हैं दोस्तों तो हो सकता है कि आपका काम आधे गंटे के अंदर बन जाए और आप अपने जीवन साथी को अपने वश में आसानी से कर लें। क्योंकि यह जो वशिकरण होता है, यह हर कोई नहीं कर पाता है, आपको मैं यह बहुत ही अच्छे डंग से समझा देता हूँ, हर कोई यह वशिकरण का काम करने पाता है, वीडियो बनाने वाले । पचास मिल जाएंगे आपको लेकिन काम करने वाला एक भी नहीं मिलेगा जिसके उपाये से काम होता हो आप उसी कोई अच्छा समझे जिसके उपाये से काम ना होता हो चाहे वो जैसा भी हो उसके काम से जब असर ही नहीं हो रहा है तो उसे क्या अच्छा समझा जाए ठीक है दोस्तों, आप हमारे उपाई को एक बर अपलाई कीजिये, काम होता है तो आप मुझे अच्छा समझिए, और काम नहीं होता है तो आप भी मुझे गلत समझ सकते यह मैं आपको पहले से बोल रहा हूं, और जो भी हमारे उपाए को करेगा सीखेगा उसको मैं दो बातें पहले से बोल दे रहा हूँ सबसे पहली बात वो लोग हमारे चैनल जीएश टीवी को सबस्क्राइब करेंगे वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट करके बताएंगे कि यह सुपाए को करना चाहते हैं या कर रहे हैं और दूसरी बात ही हमारी आपको मानने होगी कि यह सुपाए को किसी के उपर नाजायज इस्तेमाल नहीं कीजेगा इस उपाए को अच्छे काम के लिए कीजेगा अगर आप पती पतनी हैं तो या अगर आप शादी विवा करना चाहते हैं या चाहती हैं तो भी इस उपाए को कर सकते हैं चलिए हम आपको बताएंगे ये जुपाय को करने का सही तरीका क्या है और इसमें क्या क्या चीजों क्या आउशकता है कैसे होगा वीडियो अगर थोड़ा सा बड़ा होगा तो आप वीडियो को बड़ा होने का कोई करान मत समझे वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए सीख कीजिए उसके बाद ही apply कीजिएगा सबसे पहले तो पहना हुआ किपड़ा होना चाहिए और यह कपड़ा जाए नीचे आो चाहिए उपर जाएंडरूनी कपड़े होते हैं, उन कपड़ों को आपको सबसे पहले उठा के दो लेना है, दोने के बाद ने अपने पास रख लेना है, और उसके बाद में एक नेमबू लेना है, नेमबू, वैसा नेमबू होना चाहिए कि उस नेमबू के अंदर कोई कटा हुआ, पहले से यूज किया हुआ, आध तीक को अपने वश में करना चाहती हैं तो जो हर रोज आप सिंदूर लगाती हैं उसको मत लीजएगा नया सिंदूर ले लीजएगा अब आपको बालों की आउशक्ता है बाल भी आपके अपने होंगे वह बाल जब आप नहानते हैं असनान करते हैं या बालों को जाडते हैं उस समय जो कंगे में या नहाने के समय पर बाल निकलते हैं उन्ही बालों को आप उठा करके अपने पास रख लेंगा अब आपको ये उपाय करनी है ये चार चीजें आपके पास हो चुकी है अब आपको एक छोटा सा यंतर बनाना है कपड़े पर द्यान से समझेए कपड़े पर आपको एक छोटा सा यंतर बनाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, अभी बता दूँगा, वीडियो को दियान से देखिए, लेकिन इसको बनाने का जो सही तरीका है, वो भी समझ लीजेगा, बना आपका काम नहीं बनेगा, तो कपड़े को पर आपको यंत्र बनाना है, पहले तरीका समझ लीजे कि कैसे बन और नहीं हैं तो यह उपाय होगा रात को 12.00 के बाद है तो आप इसी यंत्र को कपड़े के ऊपर लिखेंगे काले पींट की सायता से वो आपको घर में आपके बड़े आसानी से मिल जाएगा हो चाये नया पेंट ह Cancer ुछाएए पुराना अंदर बनाना है अब आपने नीबू पर भी यही अंदर बनाया कपड़े पर भी यही अंदर बनाया अब आपको उसका नाम लेना है ग्यारा सो मरतबे और अपना नाम साथ में जोडते हुए लेना है आप नीबू पर और कपड़े पर बाल और सिंदूर पर पूरी तरीके से 11 200 मर्तबे नाम बोल कर पहले फूब मार देंगे फिर आपको यह अंदर बनाना है नेमु पर भी बन गया कपडे पर भी बन गया अभाको नेमू को बीच से काटना है उसका और अपना नाम लेकर के ये सब काम आपको रात में करने दिन में नहीं करने ये सारे काम 12 बजे के बाद ही रात में करेंगे ये समय कोई भी हो सकता है नेबू को काटेंगे अपना और उसका नाम ले करके और उसके अंदर बीच में सिंदूर भरेंगे इस तरी है तो उसका नाम लेकर के भर सकते हैं और अगर इस तरी है तो जिस तरह मांग में संदूर चड़ाते समय पती के लिए प्रातना करती है वैसे ही वो इस तरी नीबू के अंदर संदूर चड़ा देगी पुरूश है तो उसका नाम लेकर के प्रातना कर ले और नीबू के अंदर संदूर चड़ दिया है, अब आप अपने टूटे बालों को उसमें रख दीजे, रखने के बाद मीं उसी कप्डे की एक पोटली बनाईबे, पोटली बनाने के बाद में इसको आप किसी भी बहते हुए पानी में आजकल तो बारिश कपड़ा होना चाहिए इस बात का खैर रखियेगा कपड़ा आपके पार्टनर का होना चाहिए बाल आपके होने चाहिए इतना अगर आप कर लेते हैं तो जनम भर के लिए वो इनसान आपके बश्में हो जाएगा इस उपाय को सिर्फ एक ही बार किया जाता है बार बार नहीं किया जाता है अब आपको ये एक बार आपने अगर कर लिया है तो वो इनसान हमेशा आप से खुशी से बात करेगा प्यार से बात करेगा मुहबबत से बात करेगा यानि वो आपके पूरी तरीके से बश्च में हो जाएगा अगर आप इस उपाय को करना चाहें तो अपता हमें किसी भी दिन 12 बजे रात के बाद कर सकते हैं लेकिन करने से पहले हमारे चैनल जीएश टीवी को सब्सक्राइब करना होगा बेल आइकन के घंटे को दबा दीजे ताकि इसके बाद का जो तरीका है वो भी आपके समझ में आ जाए और वीडियो को तो बिना लाइक कि वे इस उपाई को मत कीजेगा और कमेंट बॉक्स में बता दीजेगा कि आप इस उपाई को करना चाहते हैं दोस्तों जो लोग हमारे यहां से काम करवाना चाहते हैं तो वो भी हमारे यहां से काम करवा सकते हैं स्पेशल कारे लेकिन वाट्सअप पर आपको मेंसेच करन पड़ेगा